हेलो गाईज, स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल पर, आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगी आमिन केसे बनाते हैं और क्या से बनाते हैं, जो जो आमिन को नहीं जानते हैं उनलूक वीडियो को आगे देखिए कि आमिन किसको कहा जाता है और केसे बनाए जाता है, तो सबसे फेले आपको तौ मेटो लेना है तमेतो को चि जो च लाते के के ऊवलने देना है कुकर में डाल के फिर उसको ऊबलने देखे के, मीट को सफ में आची तरह है मीत हालने देना है हstars और चता चता जो चावल को ग्रैंदर में ग्रैंड के उसको डाल दीजिए और आप उसको बीस-बीस में हिलाते रहें और बीस-बीस में चेक कर सकते हैं कि चावल कम की तिक है कितना अत्मी के लिए पना रहे हैं तो आपको कम लांगे से आप बीस में तोरह-टोरह एट कर सकते हैं चेक करके और उसको दाल कि आठ्चा से मत बूलना अच्छा से हिलाते रहना If जब आमिन पक्के हो जाएगा तो आप मिल्च गार्लिक और तोमेतो कर चैतनी बना के साथ में का सकते हैं आपको बहुत ही टेस्थी लागेगा और आप बिस बिस में पानी को भी चेक कर सकते हैं आपको पानी कम लागने से ज्यादा सुखा लागने से आप इसमें तोरह पानी डाले लेकिन पानी आप एकी बार में डालने से तीक रहेगा कि वार बार आप पानी डालते रहेगा तो उसमें आमिन में ज्यादा तेस्थ नहीं होगा और जब पाक रहा होगा तो आप उसमें आत्रग और लौसन का पेस्ट बना के राखने वाला डालिए वीस में मिला दीजिए उसको और पिर अच्छा से मिक्स करिए और हाँ नमक डालना मत बूलिएगा और ये हम लोग का आमिन बन के रेडी हो गया आप अब इज़े का सकते है और सूरी में आप लोगों को इसको आशी तरह प्लेटिंग करके नहीं दिखा पाए